बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, जय श्री राधे। मैं हूं करिश्मा कौशिक और आप सभी दर्शकों का astro Tak चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। astro tak को आप सब देख सकते हैं Facebook और यूट्यूब से, तो Facebook पे लाइक कमेंट शेयर फॉलो जरूर करें। यूट्यूब पे बेल आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब करना ना भूलें। वहीं पे आपके मन में किसी भी प्रकार का प्रश्न है तो आप मुझसे जुड़ सकते हैं www.astrotak.com पे लॉग ऑन करके। यहाँ पर जुड़ करके पूछ सकते हैं प्रश्न कॉल के द्वारा भी, और साथ ही साथ अपना प्रश्न आप मुझे लिखकर भी भेज सकते हैं। आज है 12 फरवरी 2022, दिन है शनिवार का। वहीं पे आज के दिन की अगर हम बात करें तो आज मनाई जा रही है जया एकादशी। इस एकादशी का महत्व बहुत अधिक माना जाता है। वहीं पे इस एकादशी के महत्व की बात करेंगे, मगर सबसे पहले जानेंगे आज का पंचांग। आज अगर तिथि की बात करें तो माघ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि रहेगी। ये तिथि शाम को चार बज के सत्ताईस मिनट पे समाप्त हो जाएगी। इसके बाद जो है द्वादशी तिथि आरंभ हो जाएगी। वहीं पे नक्षत्र आज के दिन सारा दिन आर्द्रा नक्षत्र रहेगा। राहु काल की अगर बात करें तो सुबह नौ तिरपन से लेकर के सुबह ग्यारह बज के सत्रह मिनट तक का राहु काल रहेगा। इस दौरान आपको किसी भी प्रकार का मांगलिक कार्य नहीं करना है। वहीं पे सारा दिन जो है चंद्रमा मिथुन राशि में गोचर करेंगे। अब बात करते हैं एकादशी के शुभ मुहूर्त की कि किस दौरान आपको भगवान विष्णु जी की उपासना करनी है। वहीं पे जो शुभ मुहूर्त रहेगा दोपहर के बारह बज के तेरह मिनट से लेकर के दोपहर के बारह बज के अट्ठावन मिनट तक का रहेगा। तो इस दौरान जो है आप भगवान विष्णु जी की उपासना कर सकते हैं। अब जो लोग एकादशी का व्रत रखते हैं, व्रत पारण का समय क्या रहेगा? व्रत पारण का समय रहेगा तेरह फरवरी, यानी कल के दिन सुबह सात बज के एक मिनट से लेकर के सुबह नौ बज के पंद्रह मिनट तक का समय रहेगा व्रत पारण करने का। तो इस दौरान आप व्रत का पारण कर सकते हैं। वहीं पे अगर हम बात करें कि जया एकादशी के व्रत का महत्व क्या है, वैसे तो अगर देखा जाए तो वर्ष में चौबीस एकादशी आती हैं। हर एक महीने में दो एकादशी होती है, एक शुक्ल पक्ष की, एक कृष्ण पक्ष की। मगर वहीं पे जब अधिक मास पड़ता है तो चौबीस एकादशी से बढ़ करके छब्बीस एकादशी हो जाती है। मगर हर एक एकादशी जो है भगवान विष्णु जी को समर्पित होती है। ये तारीख होती है, ये जो तिथि होती है ये भगवान विष्णु जी को ही समर्पित होती है और हर एक एकादशी का व्रत रखने का अपना ही महत्व माना जाता है। वहीं पे बात करेंगे जया एकादशी की, तो जिस प्रकार अभी मैंने पंचांग आपको बताया उस प्रकार ये जो एकादशी आती है माघ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि पर मनाई जाती है जया एकादशी। ऐसा कहा जाता है कि इस एकादशी पे अगर आप व्रत रखते हैं तो कहीं ना कहीं किसी भी तरह से आपको भूत पिशाच की योनियों में जाने का अगर भय रहता है तो वो सब नहीं होता है। वहीं पे मरण और जीवन का जो बंधन होता है जिसमें आपको परेशानी हो, किसी भी तरह की अकाल मृत्यु से आपको डर लगता हो, ये सब चीजें जो हैं उन सभी कष्टों का निवारण होता है। ऐसी मृत्यु कभी भी प्राप्त नहीं होती।
वहीं पे अगर देखा जाए तो ये जो समय होता है अपने पापों से मुक्ति पाने का समय होता है, पुण्य की प्राप्ति करने का समय होता है। तो एकादशी का व्रत रखना बहुत ही खास माना जाता है। इसीलिए भगवान विष्णु जी की उपासना करें और विष्णु सहस्त्रनामावली का पाठ करें। अगर संभव ना हो एकादशी का व्रत रखना तो आप केवल भगवान विष्णु जी का नाम भी ले सकते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का भी जप कर सकते हैं। चलिए, ये तो बात हुई जय एकादशी की, आज के पंचांग की। वहीं पे बात करेंगे बारह राशियों की। मेष से लेकर के जानेंगे मीन राशि तक का हाल। तो सबसे पहले देखेंगे मेष राशि के लिए क्या कहते हैं आज के टैरो कार्ड्स, क्या कहते हैं करिश्मा के करिश्माई पत्ते। आज आ, मेष राशि के लिए कार्ड्स आए हैं the sun, queen of cups, वहीं पे टू ऑफ सॉर्ड्स। आज का दिन काफी हद तक अच्छा रहेगा, इमोशनली थोड़ा स्ट्रांग रहेंगे, मगर हाँ आप जो है आसपास की चीजों को लेकर के थोड़ा नेगेटिव हो सकते हैं। उन चीजों को बिल्कुल भी नहीं सोचना है क्योंकि चीजें सारी पॉजिटिव हैं। आपकी सोच थोड़ी नेगेटिव हो सकती है, उन चीजों को बैलेंस करके चलें। इमोशनली स्ट्रांग रहेंगे तो इन सब चीजों को बहुत ही ईजीली बैलेंस कर पाएंगे। माता का सपोर्ट आज के दिन किसी अच्छे कार्य में आपका बना रहेगा। वहीं पे आप लोगों को उपाय आज के दिन क्या करना है, शनिवार का दिन है, एकादशी की तिथि है, तो आज के दिन आज पीपल के वृक्ष के नीचे सरसों के तेल का दीपक जरूर जलाएं, संध्या काल में लाभ प्राप्त होगा। वहीं पे बात करेंगे वृषभ राशि के जातकों की यानी टॉरेंस की। आपके लिए कार्ड्स आए हैं, टेम्परेंस कार्ड आया है, नाइट ऑफ पेंटिकल्स, वहीं पे सिक्स ऑफ पेंटिकल्स। धन की स्थिति बेहतर होगी, धन को लेकर के सुधार आएगा। वहीं पे आर्थिक स्थिति में स्थिरता भी आएगी। अगर रुका हुआ अटका हुआ धन था तो इस समय पर वापस आपको मिल सकता है। हर चीज को आज के दिन बैलेंस करके चलेंगे तो समय काफी हद तक आपके लिए ये बेहतर रहेगा। आज का दिन करना क्या है, आज के दिन पीपल के वृक्ष की सात परिक्रमा करें सुबह के समय में। जल जरूर अर्पित करते जाएं, जैसे जैसे आप परिक्रमा करते जाएं आपको लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे मिथुन राशि के जातकों की। मिथुन राशि के लिए कार्ड्स आए हैं queen of pentacles, the hierophants और साथ साथ फाइव ऑफ सॉर्ड्स। आज के दिन काफी हद तक अच्छा जाएगा, मगर अपनी मनमानी आप कर सकते हैं जिसकी वजह से आप अपनों को हर्ट करेंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। बड़ों का आशीर्वाद, उनका निर्णय लेकर के ही कोई भी कार्य आपको पूरा करना है। स्पेशली अगर आपके बड़ों में कोई महिला हो, जो आपकी माता हो या माता समान जैसी कोई महिला हो, उनका आशीर्वाद लेकर के स्पेशली या उनकी सलाह लेकर के कोई भी कार्य आज के दिन कीजिएगा, लाभ प्राप्त होगा। मिथुन राशि के जातकों के लिए क्या सही रहेगा, आज के दिन आप भगवान विष्णु जी की उपासना करें, साथ साथ उनको तुलसी पत्र का भोग लगाएं मिश्री के साथ, लाभ मिलेगा। बात करेंगे अगली राशि यानी कर्क राशि के जातकों की। कर्क राशि के लिए कार्ड्स आए हैं टेन ऑफ पेंटिकल्स, साथ साथ कार्ड आया है seven of swords, judgement card आया है। आज का दिन काफी हद तक अच्छा रहेगा, पुरानी गलतियों को सुधारने का मौका मिलेगा, तो इस मौके को जाने ना दें। वहीं पे कुछ चीजें हैं आप जानबूझ के भी कोई गलती कर सकते हैं, इन गलतियों को अवॉइड करने की कोशिश कीजिएगा। परिवार के साथ जो है समय बहुत अच्छा बीतेगा आज का।
तो उपाय क्या करना है कर्क राशि के जातकों के लिए? आज के दिन जो है आप दूध का दान करें और साथ साथ जल में थोड़ा सा दूध मिला करके, एक दो चम्मच दूध मिला करके पीपल के वृक्ष पे परिक्रमा करते हुए अर्पित करें, लाभ मिलेगा। बात करेंगे सिंह राशि के जातकों की। सिंह राशि के लिए कार्ड्स आए हैं द वर्ल्ड, द टावर, साथ साथ एस ऑफ वॉन्ड्स। करियर को लेकर के कोई नई शुरुआत हो सकती है, मगर हाँ इस चीज को लेकर के सावधान भी रहने की आवश्यकता है, क्योंकि सडनली आपको कोई ऐसा झटका लग सकता है जिसकी वजह से जो आपने करियर को लेकर के कोई नई शुरुआत करी हो उसमें आपको नुकसान उठाना पड़े। तो इसलिए बहुत बड़ा कोई निर्णय आज के दिन नहीं लेना है, इस चीज को ध्यान में रखते हुए चलिए। पुराने जो अधूरे काम हैं वो आज के दिन सफल हो सकते हैं, संपन्न हो सकते हैं। सिंह राशि के जातकों के लिए उपाय क्या सही रहेगा? आज के दिन यदि आप भगवान विष्णु जी की उपासना करें और उनके पास एक देसी घी का दीपक जलाएं, आपको लाभ मिलेगा। बात करेंगे कन्या राशि के जातकों की। कन्या राशि के लिए कार्ड्स आए हैं नाइन ऑफ वॉन्ड्स, वहीं पे wheel of fortune, page of swords. आज का दिन काफी हद तक अच्छा रहेगा। मेहनत का परिणाम आज के दिन आपको मिल सकता है, यानी आप मेहनत करें आपको सही तरह से परिणाम मिलेगा। लापरवाही कर, करने का समय बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए लापरवाही ना करें। वहीं पे भाग्य आज के दिन आपका पूरा पूरा साथ देगा। कन्या राशि के लिए उपाय सही रहेगा यदि आज के दिन आप जो है पान का बीड़ा जो है भगवान विष्णु जी को अर्पित करें। बात करेंगे अगली राशि की, बात करेंगे तुला राशि के जातकों की। तुला राशि के लिए कार्ड्स आए हैं सिक्स ऑफ कप्स, वहीं पे नाइट ऑफ कप्स और ten of cups. Cups card आए हैं। इमोशनली आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। परिवार का सपोर्ट पूरा पूरा रहेगा, परिवार के साथ घूमने फिरने जा सकते हैं और क्यों ना वीकेंड तो है तो आप अपने परिवार के साथ अच्छा टाइम स्पेंड करें। गिफ्ट लेने देने का टाइम बहुत अच्छा है। परिवार में हो सकता है कोई गेट टुगेदर हो, कोई आपको उपहार दे, कोई आप, आप किसी को उपहार दे। वैसे भी वैलेंटाइन वीक है तो ये समय बहुत अच्छा आज का दिन आपका रहेगा। आपको उपाय क्या करना है तुला राशि के जातकों के लिए? आज के दिन भगवान विष्णु जी को चंदन का इत्र अर्पित करें, लाभ मिलेगा। बात करेंगे अगली राशि वृश्चिक राशि के जातकों की। वृश्चिक राशि के लिए कार्ड्स आए हैं एट ऑफ पेंटिकल्स, वहीं पे किंग ऑफ स्वॉर्ड्स और मैजिशियन कार्ड आए हैं। आज के दिन हर एक चीज को बहुत ही सावधानी से हैंडल करेंगे, मैनिपुलेशंस करते हुए। वहीं पे धन लाभ हो सकता है आपको आज के दिन। अगर आप कोई नौकरी संबंधित परेशानियों में हैं तो ये परेशानियां भी आज के दिन सॉल्व आउट हो सकती हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए बेहतर रहेगा आज के दिन आप जो है भगवान विष्णु जी को लाल वस्तु अर्पित करें, लाल पुष्प अर्पित करें या फिर गुड़ अर्पित करें। बात करेंगे धनु राशि के जातकों की। धनु राशि के लिए कार्ड्स आए हैं the hanged man, queen of wands, वहीं पे नाइन ऑफ कप्स। कोई पुरानी विश जो आप बहुत लंबे समय से सोच रहे हो वो पूरी हो सकती है। साथ साथ अगर देखा जाए कोई नया कार्य आप आज के दिन आरंभ कर सकते हैं। हर एक चीज को आज के दिन कोई भी अगर कार्य भी आरंभ करते हैं सोच समझ के कीजिएगा, आराम से निर्णय लीजिएगा। जल्दबाजी में आज के दिन काम बिल्कुल नहीं करना है। अगर कोई काम नहीं पूरा हो रहा है तो उसको भगवान के ऊपर आज के दिन छोड़ दें, बेहतर रहेगा। ज्यादा टेंशन नहीं लेनी है, स्वास्थ्य का ध्यान रखना है।
धनु राशि के जातकों के लिए उपाय सही रहेगा। आज के दिन यदि आप पीला चंदन भगवान नारायण जी को अर्पित करें। बात करेंगे अगली राशि की, हम बात करेंगे मकर राशि के जातकों की। मकर राशि के लिए कार्ड्स आए हैं, ace of swords, strength card आया है, नाइट ऑफ वॉन्ड्स कार्ड आया है। आज का दिन थोड़ा पेशेंस रखना है। जल्दबाजी में अगर कोई काम करेंगे, जल्दबाजी में अगर कुछ सोचेंगे और उसको इम्प्लीमेंट करेंगे तो आपको नुकसान हो सकता है, इसलिए जल्दबाजी में कोई भी कार्य आपको नहीं करना है। आपके लिए उपाय क्या सही रहेगा? आज के दिन यदि आप पीपल के वृक्ष पे तिल के तेल का दीपक जलाएं तो लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे कुंभ राशि के जातकों की। कुंभ राशि के लिए कार्ड्स आए हैं फोर ऑफ पेंटिकल्स, वहीं पे पेज ऑफ वॉन्ड्स और टू ऑफ पेंटिकल्स। धन राशि को बचा के रखें, अत्यधिक धन खर्चा करने का दिन नहीं है आज के दिन। लापरवाही आप बरत सकते हैं अपने स्वास्थ्य को लेके, अपने कार्य को लेकर के, अपने धन को लेकर के, अपने रिश्तों को लेकर के। लापरवाही बिल्कुल भी नहीं करनी है, इस चीज का ध्यान रखते हुए आपको आगे बढ़ना है। हर चीज को एक तरह से बैलेंस करके चलें, थोड़ा सा कंजूसी से चलें ताकि आपको आने वाले समय में धन से जुड़ी हुई परेशानी ना हो। आपको उपाय क्या करना है आज के दिन? बूरा और खोपरा पीपल के वृक्ष के नीचे चींटियों के लिए जरूर रखें, आपको लाभ मिलेगा। अंतिम राशि की बात करेंगे, हम बात करेंगे मीन राशि के जातकों की। तो मीन राशि के लिए कार्ड्स आए हैं, द फूल, लवर्स कार्ड आया है, जस्टिस कार्ड आया है। कार्ड्स बहुत ही अच्छे आए हैं, पॉजिटिव आए हैं, मेजर कार्ड्स आए हैं। दिन काफी हद तक अच्छा जाएगा और आज जो भी आप कार्य करेंगे वो लंबे समय तक आपके साथ रहेगा। आज आप कोई नई शुरुआत कर सकते हैं, प्रेम संबंधों को लेकर के नई शुरुआत कर सकते हैं। वहीं पे जीवन साथी लंबे समय तक आपका साथ देगा। हर एक चीज को सही तरह से आप कार्य को संपन्न भी कर सकते हैं। वहीं पे जो लोग लॉ से जुड़े हुए हैं, लॉ सेक्टर में या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्टर में, उन लोगों के लिए दिन बहुत अच्छा रहेगा। उनको कोई ना कोई नई हाई पीक मिल सकती है, कोई काम उनका जो है वो पूरा हो सकता है। तो आप लोगों को उपाय क्या करना है आज के दिन जो है भगवान विष्णु जी के समक्ष एक देसी घी का दीपक जलाएं चौमुखी, और साथ साथ इनको आज के दिन तुलसी पत्र हल्दी की गांठों के साथ अर्पित करें। ऐसा करने से आपको लाभ प्राप्त होगा। चलिए बात करेंगे अंतिम में टिप ऑफ द डे की। जया एकादशी है और साथ साथ दिन है शनिवार का। तो आज के दिन आपको करना क्या है? आज के दिन भगवान विष्णु जी की उपासना तो करनी ही करनी है, साथ ही साथ किसी भी धर्म स्थान पे आज के दिन आप जो है भगवान विष्णु जी को हल्दी जरूर अर्पित करें और साथ साथ अगर कोई काम नहीं हो रहा है तो ग्यारह तुलसी के पौधे लक्ष्मी नारायण मंदिर में आज के दिन दान कर दें। ऐसा करने से आपको लाभ शीघ्र ही प्राप्त होगा। चलिए फिलहाल के लिए मैं आप सभी दर्शकों से लूंगी इजाजत। देखते रहिए करिश्मा के करिश्माई पत्ते केवल astro tak पे। नमस्कार, जय श्री राधे।